बिजावर थाना छेतर में बीती रोज एक मार्शल कार अनियंत्रित होकर पलट गई जिससे उसमें सवार करीब आधा दर्जन महीला पुरुश घायल हो गए बताये गया है कि सबी घायल पन्ना जिले के हैं जो कार में सवार होकर बिजावर छेतर के ग्राम दल्पत पुरा गमी में शामिल होने के लिए जा रहे थे गायलों को बिजावर में प्राथमे कुपचार दिये जाने के बाद जिला अस्पताल रिफर किया गया है जहां उनका इलाज जारी है जानकारी के मताबक पन्ना जिले के ग्राम विक्रमपुर निवासी करीब एक दरजन महिला पुरुष मार्षल कार से बिजावर छेत्र के ग्राम दल्पत पुरा अपने किसी रिष्टेदार के यहां गमी में शामिल होने के लिए जा रहे थे इसी दोरान बिजावर के नस्दीक यादव धावा के पास मार्शल कार अनियंद्रित होकर पलट गई दुरगटना में रेवा रानी पत्नी बलवान सिंग उम्र पचास वर्ष, कमला बाई पत्नी थान सिंग उम्र चालीस वर्ष, सुहाग रानी पत्नी हाकिम सिंग उम्र पैंतालीस वर्ष और त्रेपन वर्षिय हाकिम सिंग सहेत 65 साल के जीत सिंग को गंभीर चोटे आई हैं। दुरगटना के बाद धायलों को बिजावर के अस्पताल ले जाए गया जहां प्रात्मिक उप्षार के बाद उन्हें जिला अस्पताल रिफर किया गया है। पर गंच्ञार के बाद गोदया है। 10-11 लोग होंगे कि और पांच लोग भाए हैं उनको ज्यादा लगी है। सबसे जादा उनको लगी है कैसे क्या एक्सिरेंट हो गया कितने लोग आप तो कहां जा रहे हैं आज जा रहे हैं अरी गमी हो गी यह जा गाड़ी से पल्ट किया गाड़ी बहें किया